चलिए तो जैसे कि अभी अभी समझा कि थेल्स ने 600 ईस्वी पूर्व, ठीक है 600 ईस्वी पूर्व में आ, मतलब क्या किया, अंबर को रगड़ा, तो रगड़ा तो उसमें क्या हुआ कि उसमें आकर्षण का गुण आ गया, ठीक है, आकर्षण इतना बात बोल के वो चले गए, चले गए तो उसका, हाँ चले गए तो क्या उसका डॉक्टर गिलबर्ट आए, बता दो उसका ईस्वी बताते हैं कब आए डॉक्टर गिलबर्ट, सन सोलह, हाँ सन सोलह सौ ईस्वी में आए, ठीक है, सोलह सौ ईस्वी में आए, सोलह सौ ईस्वी में आए। तो सन सोलह सौ ईस्वी में आए तो उन्होंने इसके आगे का शोध करना स्टार्ट किया डॉक्टर गिलबर्ट ने। तो उन्होंने एक क्या किया, कांच का छड़ लेकर देखा कि कांच के छड़ को रेशम के टुकड़े से रगड़ा, ठीक, कांच के छड़ को रेशम के टुकड़े से रगड़ के देखा तो कांच के छड़ में भी वो गुण आ गया, जो कि अंबर के, अंबर के पत्थर में, मतलब अंबर का जो अति गोंद जो था, हाँ, हाँ, उस पत्थर में जो आकर्षण का गुण था वो कांच, कांच वाले छड़ में भी आ गया, एक, हाँ आ गया, मतलब वो भी छोटा छोटा टुकड़ा को, कांच छोटा छोटा टुकड़ा को अपनी ओर आकर्षित करने लगा। डॉक्टर गिलबर्ट ने ये काम किया तो वो भी सिर्फ बोला कि नहीं सिर्फ अंबरे में ऐसा काम नहीं होता है, वो क्या होता है कि का, का, कांच के छड़ को भी अगर रगड़ेंगे तो उसमें भी आ जा रहा है, हाँ उसमें भी गुण आ जा रहा है। चाहे कंघी को आप बाल में रगड़ के देखिएगा, ठीक है, कभी, हाँ हाँ
कर नीचे ऐसा करते तो धूल वगैरह।
हाँ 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 आकर्षित कर लेता था, कर लेता था ना। तो वही चीज़ डॉक्टर गिलबर्ट ने बताया कि सिर्फ अंबर ही नहीं, थेल्स तो खाली बता के चला गया कि खाली अंबर से वो अंबर का काम किए थे, लेकिन डॉक्टर गिलबर्ट आए तो कांच का टुकड़ा, हाँ, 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 शोध किए। गिलबर्ट आए वो कांच के छड़ का छड़ पर शोध किए। एबोनाइट के छड़ होता है जो, एबोनाइट एकदम हार्ड रबर होता है, एकदम हार्ड रबर जो पुलिस उलिस के हाथ में देखते हैं ना, ये रबर के टाइप का रहता है, रबर टाइप का डंडा होता है, देखते हैं, तो वही चीज़ वही होता है एबोनाइट का छड़। तो उसमें भी क्या होता है, उसमें भी गुण आ जाता है आकर्षण करने का। तो यही चीज़ डॉक्टर गिलबर्ट बताए, ठीक है। तो अब बात आता है कि विद्युत आवेश इस चैप्टर का नाम पड़ा कैसे, ठीक है, इस, हाँ तो इस चैप्टर का नाम विद्युत आवेश कैसे पड़ा ये देखिए। तो आते हैं तो विद्युत जब क्या क्या जब किन्हीं दो वस्तुओं को, इसे दिखाई दे रहा है ना आपको, हाँ तो आप उसको चौड़ा कर लीजिएगा ना, लैंडस्केप मोड में कर लीजिएगा ना तो ज़्यादा दिखेगा, ठीक है। दोनों दिखा रहा मतलब खाली मेरे बोर्ड पे क्लिक कर लीजिए ना, फिर
क्लिक।
नहीं सीधा नहीं तो दोनों साथ में ही है, कॉपी वाला क्लिक नहीं करिए, हाँ दोनों साथ में ही है, बोर्ड और कॉपी वाला साथ में ही है, ठीक है।
अच्छा ठीक है, हाँ जूम भी करके देख सकते हैं। चलिए, तो जब किन्हीं दो, हाँ इसको याद रखिएगा कि वैद्युत, सीधे आपसे पूछा कि विद्युत क्या होता है, ठीक है। तो अभी अभी हम आपको पहले बताया क्या थे कि अंबर का जो गोंद था, अंबर के पेड़ का जो गोंद था, वो जो पत्थर बन जाता था, तो उसको रगड़ रहे थे हम लोग, उसको रगड़ रहे थे तो उसमें क्या होता था, आकर्षण का गुण आ जाता था, ठीक है। तो वही बात है, तो आकर्षण का गुण आता था तो उसी को बाद में दूसरे वैज्ञानिक ने उसका नाम विद्युत रख दिया, ठीक है। आकर्षण के गुण जो आ जाता था तो उसका नाम विद्युत रख दिया। तो चलिए अब देखते हैं विद्युत किसे कहते हैं। जब किन्हीं दो वस्तुओं को आपस में रगड़ने से घर्षण द्वारा वस्तुओं में आकर्षित करने का गुण आ जाता है, उसे क्या कहते हैं, विद्युत कहते हैं। मतलब सीधा सा क्या कहिएगा आप कि हम कोई दो वस्तु को आपस में रगड़ रहे हैं ना, तो उस घर्षण द्वारा क्या हो रहा है, किसी वस्तु में, मतलब वस्तु में आकर्षण करने का गुण आ जा रहा है। यानी हम कोई दो वस्तु को रगड़े, जैसे कि कांच के छड़ को और रेशम के टुकड़े को रगड़े, ठीक है। तो कांच के छड़ को जब हम लोग कागज के छोटे छोटे टुकड़े के पास ले जा रहे हैं तो क्या होता है, आकर्षित होने लगता है। मतलब कागज का छोटा टुकड़ा छोटा टुकड़ा क्या है, कांच के तरफ आकर्षित होने लगता है। तो, तो आकर्षण का गुण ही क्या कहलाया, विद्युत कहलाया, ठीक है। चलिए विद्युत कहलाया, इतना बात समझ में आया, आ गया? हाँ हाँ, बस जो अपने ओर आकर्षित करता है, आकर्षण करने का गुण ही विद्युत नाम है उसका। आकर्षण करने का गुण जो है वो क्या है, उस वस्तु का मतलब विद्युत है। हाँ, मतलब बिजली पैदा करता है, तो समझिए ना कि बिजली कैसे आप करंट लगता है तो देखते हैं आपका शरीर किस तरह से एकदम अथी हो जाता है करंट, तो करंट तो वही तो वही चीज़ इसमें बिजली का गुण आ जाता है ना, जिस कारण से दूसरे को अपनी ओर आकर्षित कर लेता है। जैसे कि विद्युत विद्युत को छूने, बिजली को छूने जाइएगा तो देखते नहीं है आपको क्या होता है, झटका महसूस होता है ना, झटका महसूस होता है ना। तो उसी तरह कांच के छड़ में हो गया या अंबर में हो गया, उस समय ऐसा गुण आ जाता है, ठीक है। चलिए तो अब आते हैं, तो ये सर थॉमस ब्राउन ने इसका नाम क्या दे दिया, विद्युत नाम दे दिया, ठीक है। सर थॉमस ब्राउन ने ये सब विद्युत नाम दे दिया। ऐसे कभी-कभी ऑब्जेक्टिव में पूछ भी सकता है। तो ये सब हम आपको जितना भी नोट्स भेजेंगे ना उसको भी पढ़ना है आपको, और साथ में क्या करना है, गेस पेपर का भी क्वेश्चन आंसर सब याद करना है, ठीक है। चलिए अब आते हैं कि जिन वस्तुओं में, अब देखिए ये वाला टॉपिक देखिए, जिन वस्तुओं में, हाँ, जिन वस्तुओं में आकर्षित करने का गुण, जिन वस्तुओं में आकर्षित करने का गुण आ जाता है ठीक है, आकर्षित करने का गुण आ जाता है, यानी जिसमें विद्युत का, हाँ, जिसमें विद्युत का गुण आ जाता है, यानी बिजली का गुण आ जाता है जिन वस्तु में भी, कोई भी वस्तु में, तो वो वस्तु क्या होता है, विद्युन्मय हो जाता है, मतलब विद्युतमय हो जाता है, मतलब इलेक्ट्रीफाइड हो जाता है, मतलब उसमें बिजली है। हम लोग क्या कहेंगे कि उसमें बिजली है, है। हाँ, तो जिन वस्तुओं में आकर्षित करने का गुण आ जाता है वो क्या कहलाता है, आ, मतलब आ, हाँ, तो वो विद्युतमय कहलाता है कि हाँ वो वस्तु क्या है, विद्युतमय है, यानी वो पहले से ही विद्युतमय है और उसको हम जब ले जाएंगे कांच के छोटे छोटे टुकड़े पर या किसी दूसरे वस्तु पर तो अपनी ओर क्या कर लेगा, आकर्षित कर लेगा, मतलब अपनी ओर खींच लेगा, अपनी ओर खींच लेगा। तो कब खींचेगा, जब वो पहले से ही विद्युतमय रहेगा तब। क्या रहेगा, पहले से ही विद्युतमय रहेगा। हाँ, विद्युतमय रहेगा मतलब उसमें पहले से ही बिजली का गुण रहेगा तब। विद्युतमय कहने का मतलब हो गया कि बिजली का, बिजली का गुण, विद्युत का गुण जिसमें भी है वो क्या होता है, विद्युतमय होता है। हाँ, इतना बात समझ में कोई दिक्कत? चलिए, तो अब आते हैं, जब कोई पदार्थ, हाँ, इसके नेक्स्ट, नेक्स्ट वाला जो है क्या है, पदार्थ, हाँ विद्युत, तो कहा जाता है कि उस पदार्थ ने आवेश, आवेश मतलब होता है charge, मतलब charge हो गया, वो चार्ज हो गया, क्या बोलते हैं उसको कि charge हो गया वो। ऐसे हम लोग बैटरी मोबाइल charge करते हैं तो मेरा हंड्रेड परसेंट बैटरी charge हो जाता है, तो क्या बोलते हैं कि मेरा मोबाइल charge हो गया, हो गया ना, तो charge हो गया। तो वही बात इसमें है कि अगर कोई भी वस्तु जो विद्युतमय है, यानी जिसमें आकर्षण करने का गुण आ चुका है पहले से, आकर्षण करने का गुण आ चुका है, तो हम लोग क्या, क्या कहेंगे उस वस्तु को, यानी पदार्थ मतलब वस्तु, ठीक है, हाँ पदार्थ मतलब क्या होता है, कोई भी वस्तु को पदार्थ कहते हैं हम लोग, ठीक है। तो पदार्थ को मतलब कहेंगे कि वो क्या कर लिया, आवेशित हो गया, वो चार्ज्ड हो गया, वो क्या हो गया, चार्ज्ड हो गया, ठीक। तो घर्षण, हाँ ये बात समझ में आ गया कि charge हो गया वो, ठीक है, charge हो गया। अब बात करते हैं कि घर्षण से उत्पन्न विद्युत को घर्षण विद्युत कहते हैं। अगर किसी चीज को घर्षण कर रहे हैं, मतलब दो वस्तु को घर्षण कर रहे हैं, तो उसमें क्या आ जा रहा है हम लोग का, विद्युत आ जा रहा है, मतलब आकर्षण करने का गुण आ जा रहा है, तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, घर्षण विद्युत कहेंगे। घर्षण मतलब घसना, घर्षण मतलब घिसना। दो वस्तु को हम लोग घिसते हैं, ठीक है, दो वस्तु को जब हम लोग घिस रहे हैं, घर्षण मतलब घिसना, मतलब अपने भाषा में घिसना बोलते हैं और हिंदी में घर्षण हो गया। तो घर्षण से उत्पन्न विद्युत, तो कोई वस्तु में कब घर विद्युत आ रहा है, जब हम उसको घर्षण कर रहे हैं तभी ना आ रहा है।
पहले से घर्षण नहीं किया हुआ है तो उदासीन है, वो कुछ नहीं करेगा, ठीक है, उदासीन है, उसमें कुछ नहीं आया हुआ है, गुण कोई भी गुण नहीं है। बिना घसे हुए कोई कागज के छोटे टुकड़े पर ले जाइए तो नहीं आकर्षित करेगा, लेकिन थोड़ा सा घस लीजिएगा केस को ही, मतलब बाल को ही, क्या बोलते हैं, कंघी को ही अगर आप अपने बाल में कस घस लीजिएगा और छोटे छोटे टुकड़े के पास ले जाएगा तो अपनी ओर आकर्षित करने लगेगा, लेकिन डायरेक्ट कंघी को ले जाइएगा तो करेगा नहीं करेगा। तो वो क्या है, आ, मतलब उदासीन है, पहले से उदासीन है, ठीक। तो इतना बात समझ में आ गया। तो आवे अब बात करते हैं आवेश का, कि आवेश क्या होता है, ठीक। तो आवेश सीधा बात है, कोई भी आवेश आ, मतलब आवेश जो है ना पदार्थ का ही गुण है। अभी भी बता रहे हैं ना कि वस्तु वस्तु में जब आकर्षित करने का गुण आ जाता है कोई भी वस्तु में, ठीक है, कोई भी वस्तु है उसमें जब आकर्षण करने का गुण आ जाता है, मतलब कोई आकर्षण करने का गुण आ जा रहा है वस्तु में, ठीक है, कोई वस्तु में आकर्षण करने का गुण आ जा रहा है तो वही उसी को ना बोलते हैं कि वस्तु आवेशित हो गया है। अभी पढ़े ना हम लोग कि उस पदार्थ में आवेश ग्रहण कर लिया, इसी कारण विद्युतमय पदार्थ को आवेशित पदार्थ भी कहते हैं। या तो आप विद्युतमय पदार्थ कहिए या आवेशित पदार्थ कहिए। तो वस्तु में जब आकर्षण करने का गुण आ गया तो हम लोग बोल रहे हैं कि वो आवेशित हो गया, चार्ज हो गया, ठीक है। तो अब आवेश का परिभाषा आपसे पूछेगा तो क्या कहिएगा, कहिएगा कि आवेश पदार्थ का एक गुण है, ठीक है। हाँ, गुण मतलब उसमें एक गुण है, वस्तु का एक गुण है जो, हाँ, जब पद जब पदार्थों को, ऐसा गुण है जब पदार्थों को, हाँ, आपस में रग, हाँ हाँ, इलेक्ट्रॉनों को आदान प्रदान, इलेक्ट्रॉन समझते हैं, देखिए हमारा, हाँ, चलिए समझाते हैं हम आपको, इसको अच्छा से समझाते हैं। कोई भी वस्तु, कोई भी पदार्थ, ठीक है, कोई भी पदार्थ परमाणु से मिलकर बना होता है, ठीक है, परमाणु से मिलकर बना होता है। परमाणु बहुत पदार्थ का सबसे छोटा कण, मतलब जिस कण से मिलकर पदार्थ बना हुआ है उससे सबसे छोटा से छोटा कण, पदार्थ का सबसे छोटा से छोटा कण जो होता है वो परमाणु कहलाता है, ठीक है। पदार्थ एक छोटा छोटा कण से ही ना बना होगा, कोई भी वस्तु बनता है छोटा छोटा कण से ही मिलकर बना होगा। हमारा शरीर जो है छोटा छोटा कोशिका से मिलकर बना होता है। जैसा कि बायोलॉजी में पढ़े होइएगा तो क्या बोलते हैं कि हमारा शरीर जो है छोटे छोटे कणों से मिलकर बना होता है, ठीक है, और छोटे छोटे कोशिकाओं से मिलकर बना होता है। तो उसी तरह कोई भी पदार्थ हो गया, जैसे आपका लकड़ी हो गया, लकड़ी का कुर्सी हो गया, टेबल हो गया, लकड़ी को जब काटते हैं तो छोटा छोटा कण निकलता है।
बांटते हैं ना, तो वही बात है। तो पदार्थ भी एक छोटे छोटे कण से ही मिलकर बना होता है। तो उस छोटा सा कण को, उस छोटे से कण का नाम है परमाणु नाम है, ठीक है। उस छोटे से कण का ही नाम क्या है? परमाणु है। हाँ, तो ये जो परमाणु है आपका, परमाणु में परमाणु भी है ना, तीन चार दो चीज, तीन चीज से मिलकर बना हुआ है। एक है प्रोटॉन, याद रखिएगा, आप लिख लीजिए, मतलब ये स्टार दे के कहीं पे लिख लीजिए कॉपी में, ये सब नोट कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए इसको मिटाते हैं, फिर से बता, इसको ठीक है लिखते हैं। परमाणु जो है वो प्रोटॉन, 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 न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन से मिलके बना होता है, इलेक्ट्रॉन से मिलके बना होता है, ठीक है। इस तीनों से मिलकर क्या बना होता है? परमाणु बना होता है, ठीक है। इतना चीज समझने में कोई दिक्कत? चलिए, अभी तक हम लोग क्या क्या सीखे बताइए। हाँ, विद्युत सीखे हैं, तो विद्युत क्या हुआ, मतलब विद्युत का मतलब क्या हुआ? हाँ हाँ, उस उस पदार्थ में है ना आकर्षण करने का गुण आ जाता था जब रगड़ते थे तो, ठीक ना। तो हम, हाँ, तो हम लोग से पूछा कि विद्युत क्या है, तो आप सीधा सब बताइए। हाँ, तो वैज्ञानिक का नाम नहीं याद करना है हम लोग को, ठीक है। इस हाँ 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 हाँ, विद्युत उत्पन्न होता है। हाँ हाँ, आपस में रगड़ने से होता है, मतलब ठीक है। तो आप आवेश के बारे में बता रहे थे, तो चलिए, तो परमाणु जो है ना पदार्थ का एक छोटा सा कण है, और परमाणु भी जो है वो प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन से बना है। चलिए हम मान लेते हैं कि एक परमाणु इस तरह से गोला टाइप का है, ठीक है, परमाणु गोला टाइप का है। तो परमाणु के मध्य भाग में प्रोटॉन को हम लोग पी लिखते हैं, ठीक है, पी से लिख रहे हैं प्रोटॉन, और न्यूट्रॉन को लिख रहे हैं एन से, ठीक है। तो परमाणु का जो मध्य भाग है, ये बीच वाला जो भाग है आपका, वो क्या है? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से बना हुआ है। हाँ, तो प्रोटॉन पे प्लस charge होता है, याद रखिएगा, प्रोटॉन पे हाँ प्रोटॉन पे प्लस charge होता है मतलब प्लस आवेश। charge मतलब क्या हो गया? प्लस charge होता है, यानी आवेश, ठीक है, इसको बोलते हैं आवेश हाँ ठीक है। प्रोटॉन मतलब प्लस आवेश हो गया, और इसके बाहरी कक्षा में, परमाणु के ही बाहरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन निगेटिव charge होता है, ये बात याद रखिएगा, इलेक्ट्रॉन निगेटिव charge होता है, निगेटिव charge मतलब आवेश, हाँ बताते हैं। प्रोटॉन प्लस charge हो गया, इलेक्ट्रॉन निगेटिव charge हो गया, यानी ये क्या हो गया? हाँ हाँ ऋणात्मक हो जाता है। इसको निगेटिव charge मतलब ऋणात्मक हो जाता है, अब पॉजिटिव charge मतलब धनात्मक हो जाता है, ठीक है। तो इस तरह से चक्कर लगाते रहता है बाहरी एरिया में, परमाणु के बाहरी एरिया में क्या करता है, इलेक्ट्रॉन बाहरी कक्षा में चक्कर लगाते रहता है। तो अब ध्यान दीजिएगा, अब प्रोटॉन के बारे में बताया है कि प्रोटॉन पे प्लस charge होता है मतलब धनात्मक होता है, और न्यूट्रॉन में कोई charge नहीं होता है, उदासीन होता है। न्यूट्रॉन पर क्या होता है, हाँ न्यू हाँ उदासीन होता है मतलब कोई charge नहीं होता है, नो charge, नो charge मतलब कोई भी आवेश नहीं होता है, कोई भी आवेश नहीं होता है, ठीक है, कोई भी आवेश नहीं होता है। तो परमाणु के बारे में समझ गए, ठीक। तो अब यहाँ पे आवेश का परिभाषा समझिए। आवेश पदार्थ का एक गुण है, जब पदार्थों को आपस में रगड़ दिया जाए तो उनमें परस्पर इलेक्ट्रॉनों के आदान प्रदान के फलस्वरूप आकर्षण का गुण आ जाता है। क्या? चलिए, ओ, अब आया बात समझ में कि देखिए, अब अब यहीं से सब, अब यहीं से हमारा चैप्टर स्टार्ट हो रहा है, इसी जगह से हमारा चैप्टर स्टार्ट हो रहा है। ये आपका वी वी आई क्वेश्चन, मतलब एक तो समझ लीजिए, ठीक है। तो आवेश पदार्थ का एक गुण है, जब पदार्थों को आपस में रगड़ दिया जाए तो उनमें परस्पर, हाँ याद आ सके। चलिए मान लेते हैं हम लोग दो कांच का छड़ लिए, ठीक है, इसको कांच का छड़ मान लीजिए, ये कांच का छड़ है, कांच का छड़ मान लेते हैं, कांच का छड़ है, और इधर मान लेते हैं कि ये रेशम का टुकड़ा है, ठीक है, ये रेशम का टुकड़ा है, ठीक है, ये रेशम है, रेशम का कोई रुमाल मान लीजिए, कुछ भी मान लीजिए, ठीक है। तो कांच के छड़ को रेशम से रगड़े, ठीक, जब पदार्थों का आपस में रगड़ दिया जाए तो उनमें परस्पर इलेक्ट्रॉनों का आदान प्रदान होता है। ये जो इलेक्ट्रॉन, पहले देखिए कांच का छड़ जब नहीं रगड़े हुए हैं तो उसमें इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन सब चीज़ है, ठीक है ना। बोला है ना कि कोई भी पदार्थ क्या है, वो परमाणु से मिलकर बना होता है, और परमाणु में क्या क्या होता है, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन होता है, होता है ना। तो कांच का छड़ अभी अभी जो है ना, वो अभी क्या है, उसमें प्लस भी, प्लस charge भी है, यानी प्रोटॉन भी है और इलेक्ट्रॉन भी है, माइनस charge भी है, ठीक है। और रेशम में भी अभी नहीं रगड़े हुए हैं तो उसमें क्या है, उसमें भी प्लस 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 है और निगे, हाँ निगेटिव निगेटिव भी है, ठीक है। अभी अभी नहीं रगड़े हैं तब। आवेश को समझाने के लिए ये बात बता रहे हैं हम, देख ले, ध्यान से देखिएगा इसको। तो कांच के छड़ को जब हम लोग रेशम से रगड़ते हैं तो उसमें का इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान होता है, यानी निगेटिव वाला इसमें चला जाएगा, किसमें चला जाएगा, रेशम वाले में चल जाएगा, या रेशम वाला का प्रोटॉन पॉजिटिव charge जो है इसमें चला आएगा, मतलब इलेक्ट्रॉन चाहे इसका भी इलेक्ट्रॉन, हाँ मतलब माइ हमेशा जब भी कोई भी पदार्थ में जो होगा वो इलेक् हाँ इलेक्ट्रॉन का ही आदान प्रदान होगा, ठीक है। इलेक्ट्रॉन यानी निगेटिव वाला ही दूसरे में जाएगा, ठीक है। तो चलिए आइए, तो कांच के छड़ को रेशम से रगड़े, रगड़ दिए, ठीक है। तो रगड़े ना जब हम लोग, हाँ हाँ तो ठीक है, इसको अभी रगड़ के जो आया है रेशम, इसमें क्या हो गया, कांच के छड़ में इसका जो पॉजिटिव charge था, रेशम का पॉजिटिव charge सब इसमें चला आया, सब इसमें चला आया, ठीक है, सब इसमें चला आया, और इसमें सिर्फ क्या बच गया, निगेटिव निगेटिव बच गया, हाँ सिर्फ निगेटिव बच गया रेशम में, रेशम में, हाँ रगड़ने पर हुआ, हाँ हाँ चल गया, ठीक है, हाँ चल गया, हाँ हाँ, तो इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान हो गया। तो जब इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान होता है तो आकर्षण का गुण आ जाता है, कांच के छड़ में चाहे रेशम में भी क्या हो जाएगा, आकर्षण का गुण आ जाएगा, ठीक है। तो कांच, ध्यान देखिएगा, ध्यान देखिएगा, आकर्षण का गुण किसमें आएगा, ये बात समझिए पहले, कांच के छड़ में आएगा या रेशम में आएगा। अब इसको ध्यान से देखना है कि कांच के छड़ में आएगा कि रेशम में आएगा। तो अब हम लोग कांच के छड़ को छोटा छोटा कागज का टुकड़ा ले लेते हैं, छोटा छोटा कागज का टुकड़ा लिए तो ये अपनी ओर आकर्षित करने लगेगा, ठीक है, कांच का छड़, क्योंकि इसमें पॉजिटिव charge ज़्यादा है। और ध्यान रखिएगा, जिसमें पॉजिटिव charge ज़्यादा रहेगा ना, मतलब जिसमें धनात्मक charge, जिसमें धनात्मक आवेश रहेगा, उसी में क्या होगा, वही आकर्षित करेगा। ध्यान रखिएगा, क्या बात याद रखना है आपको, बात ध्यान रखना है, हाँ, जिसमें हाँ धनात्मक charge होगा तो उसी को वो आकर्षित करेगा, ठीक है। आगे यहाँ तक समझ में आ गया। हाँ, तो धनात्मक वस्तु ही जिसमें धनात्मक, मतलब रगड़ने के बाद जिसमें धनात्मक charge ज़्यादा रहेगा, धनात्मक आवेश जिसमें ज़्यादा रहेगा, वही चीज़ अपनी ओर आकर्षित करेगा, हाँ अपनी ओर आकर्षित करेगा किसी वस्तु को। ये बात समझ में आ गया।
चलिए आइए, इतना काम कर लिए हम लोग। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। चलिए तो आवेश के दो प्रकार होते हैं। अभी अभी हम लोग पढ़े हैं आवेश के बारे में, तो अभी बताए हैं ना कि जब कांच का छड़ उदासीन रहेगा, मतलब जिसको रगड़े नहीं रहेंगे, तो उसमें पॉजिटिव charge भी रहेगा और निगेटिव charge हाँ रहेगा, निगेटिव charge भी रहेगा। क्या हुआ? तो आवेशित charge भी होगा।